योगा विश्व को आज के शहरी करण के दौर में स्वस्थ रखने का रामबान इलाज है जिसके तर्च पर ही 21 जून को विश्व योगा दिवस के मनाया जाता है योग सभी के लिए है और इसका नियमित अभ्यास करने से सभी प्रकार की बीमारिया दूर होती है यह न केवल भीमारियों से बचाता है बलकी नियमित योग करने से शरीर मजबूत होता है योग प्राचीन काल की भारतीय विध्या है योग संतुलित व्यक्तिक्व प्राप करने और गुरापे को रोखने का प्रभावी उपाय माना जाता है योग से सांसों पर नियंत्रन प्राप्त किया जा सकता है योग्रिया के दौरान सांसों को छोड़ने और सांसों को खीचने की विस्तरित वैध्यानिक प्रक्रिया अपनाई जाती है जिससे शरीर में प्राणवायू का संचार होता है इससे शारीरिक और मानसिक आनन्द की अनुभूती प्राप्त होती है योग सॉंदर्य के लिए अती आवश्यक है क्योंकि आनन्द का अहसास शारीरिक सॉंदर्य का अनिवारी आंग है योग से त्वचा के बाहरी हिस्से तक रख संचार में बढ़ोतरी होती है तथा यह त्वचा की सुंदर्ता के लिए काफी एहम भूमे का अदा करता है क्योंकि इससे त्वचा को पर्याप खोशाहार प्राप्त होते हैं इससे त्वचा में मौझूद विशेले का दार्त्म को बाहर निकालने में भी मदद लोती है इससे त्वचा के संकुलन में मदद मिलती है तथा इससे त्वचा में रंगत आती है योग से त्वचा में ऑक्सीजन का संचार होता है त्वचा में सुंदर आभा का संचार होता है और त्वचा में योवन पन बना रहता है बचा अनेक रोगों से मुख रहती है यही प्रक्रिया बालों में भी लागू होती है योग से बालों की कोशिकाओं और सिर्की खाल में रक्त संचार तथा ओक्सीजन को बढ़ावा देने में मदद मिलती है इससे बालों की कोशिकाओं को रक्त हम्मियों में पोशाहार की आपूर्थी होती है जिससे बालों की आकर्शक व्रद्धी होती है जब हम सौंदर्य की बात करते हैं तो हम मात्र बाहरी चहरे के सौंदर्य की ही बात नहीं करते लेकिन इसमें शारीरिक बनावट, इसके लचीलेपन, हाव भाव, आकर्शन तथा मनोहरता भी शामिल होती है जहां तक बाहरी दिखावत का प्रशन है, वहां छहरहरे बदन से आप काफी युवा देख सकती है और लंबे समय तक यौवन बनाए रख सकती है योग से शरीर के प्रतेक टिशू को आपसीजन की आपोर्ती होती है, जिससे स्वस्थ तथा सुंदर्ता की राही खुद ही खुल जाती है यदि आपके जीवन में शारीरिक सक्रियता की कमी है तो आप बुड़ापे को आमन्थरन दे रही है योग तथा व्यायाम से समय से कूँद बुड़ापे को प्रभावी तरीके से रोका जा सकता है क्योंकि इससे नकेवल शारीरिक सुदर्ता प्राप्थ होती है, बल्कि शरीर पतला तथा स्वास्थ्य भी दिखता है योगिक आसनों से रीर की हड़ी तथा जोड़ों को लचीला तथा कोमल बनाया जा सकता है इससे शरीर सुदर्र और फुर्तिला बनता है, मानस्पेशिया सुदर्र जोती है रख संचार में सुधार होता है, शरीर में उत्साह तथा प्रांशक्ती का संचार होता है तथा बाहरी सुदर्य और अच्छी स्वास्थय को बढ़ावा मिलता है सुदर्य से जोड़ी अनेक समस्याएं तनाव की वजह से उत्पन होती है योग से तनाव कम होता है और शरीर शांत में स्थिती में आ जाता है जिससे तनाव की वजह से हुने वाले रोग जैसे बालों का ज़ड़ना, मुहासित, फुंसी, गंजापन तथा बालों में रुंसी की समस्या से थाई निजात मिल जाते हैं योगासिल को अपनी दैनिक बिंचर्या में शामिल करने वाले योग साधकों पर किये गए एक अध्यान में यह निशकर्ष सामने आया है कि योग साधकों के व्यक्तित्व, व्यवहार, भावनात्मक स्थायत्व, आत्म विश्वास में सकारात्मक बदलाव देखने में मिलता है योग का दिमाग भावनाओ, मनोदशा एवं चितवरिती पर सीधा प्रभाव पड़ता है योग तनाव को कम करता है और आपकी तवचा में आभालाता है योगा से आप ततकाल योवन को ताजगी तथा बहतर मूर का अहसास करेंगे